हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे, आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। आज फिर हम हाजिर हैं अपनी अगली क्लास लेकर के वर्ग और वर्गमूल की, और आज हम बहुत ही अच्छी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। वर्ग वर्गमूल निकालने के भाग विधि, Divide Method को सीखने वाले हैं। Divide Method से कैसे वर्ग वर्गमूल हम निकालेंगे, तो आइए बिल्कुल बात करते हैं डायरेक्ट। हम वर्गमूल निकालेंगे, हम आज वर्गमूल निकालेंगे दोस्तों, लेकिन किस विधि से निकालेंगे? Divide Method से निकालेंगे, मतलब जिसको हम कहते हैं भाग विधि। क्या कहते हैं? भाग विधि से निकालेंगे, Divide Method. क्या दोस्तों? Divide Method से निकालेंगे, भाग विधि से। गुणनखंड विधि से आपने देख लिया था, अगर आप नहीं देखे हैं तो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से देख लीजिएगा कि कैसे गुणनखंड विधि से वर्गमूल निकालते हैं और गुणनखंड विधि की हमें क्या आवश्यकता पड़ी थी वो हम पिछली वीडियो में देख चुके हैं। लेकिन आज की वीडियो में भाग विधि से वर्गमूल निकालेंगे। बहुत ही बड़े बड़े नंबरों का हम भाग विधि से जल्दी से वर्गमूल निकाल सकते हैं, जो कि गुणनखंड विधि से निकालने में हमें प्रॉब्लम हो रही थी। लेकिन गुणनखंड विधि भी सीखना हमें ज़रूरी था। क्यों सीखना ज़रूरी था वो मैंने पिछली क्लास में आपसे बात कर चुका हूँ। और आज हम Divide Method से वर्गमूल सीखने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि हमारे पास एक नंबर है फोर्टी फोर एटी नाइन, ये नंबर है और इसका हमको क्या निकालना है? वर्गमूल निकालना है। इसके लिए हम क्या करते हैं, जैसे आप डिवाइड मतलब भाग देते हैं, सेम वैसे ही आप स्ट्रक्चर बना लेंगे आप। और करना क्या है आपको, दाएं हाथ की तरफ से या कह सकते हैं वंस डिजिट या इकाई अंक की तरफ से जोड़ा बनाते हैं, दो दो नंबरों का जोड़ा बनाते चलते हैं हम दाएं से। ये दायां हाथ है, दाएं तरफ से दो दो नंबरों का जोड़ा बढ़ाते हुए हम किधर जाएंगे दोस्तों, बाएं तरफ बढ़ते चले जाएंगे। दो दो नंबरों का जब जोड़ा बनाएंगे, अगर जोड़ा बन गया तो अच्छी बात है, नहीं बना तो और अच्छी बात है, क्योंकि जोड़ा बन जाएगा तो जोड़े में भाग देंगे और जोड़ा नहीं ब, ब, बनेगा तो जो सिंगल बचेगा हम उसमें भाग देंगे। और भाग देने का नियम क्या होगा दोस्तों, जैसा कि आपने वर्ग पढ़ा था, वर्ग में क्या पढ़ा था कि उसी संख्या का उसी संख्या में मल्टीप्लाई कर रहे थे तो क्या आ रहा था, वर्ग आ रहा था। सेम वही प्रोसेस यहाँ पे है कि जब हम भाग देने के लिए जाएंगे, जैसे चौवालीस एक नंबर हमारे पास है, हमको इसमें भाग देना है, तो नंबर जो हम चुनेंगे भाग देने के लिए वो स्वयं से चुनेंगे। जैसे हम दो चुनते हैं तो अब हम भाग दे रहे हैं, दो नंबर चुन लिए कि दो से हम भाग देंगे, तो दो का टेबल हम दो ही बार पढ़ सकते हैं। तो ऐसे ही नंबर मुझे चुनना है कि उसका टेबल उतना ही बार पढ़ें कि चौवालीस आ जाए, उससे कम रहे, ज़्यादा ना हो। तो दो का टेबल अगर दो बार पढ़ेंगे तो दो दूना के चार ही आएगा, जबकि हमको चाहिए कितना, चौवालीस चाहिए। तो इसी तरह पाँच का पहाड़ा अगर पढ़ते हैं तो पाँच पच्चे पच्चीस, अभी पच्चीस भी कम है, तो छः का पढ़ लेंगे, छः छः छत्तीस, छत्तीस भी कम चौवालीस है, तो सात का पढ़ लेंगे, सात सत्ते उनचास। अगर मैं सात सत्ते उनचास दोस्तों कहता हूँ, सात सत्ते उनचास होता है आपका, तो ये ज़्यादा हो गया, इसलिए मुझे क्या करना होगा, छः छः छत्तीस पढ़ना होगा। इसका मतलब मेरे यहाँ क्या है कि ये भाग इसमें हम अगर छः से देंगे तो छः बार पढ़ना पड़ेगा। अब ध्यान दीजिएगा, जो वर्गमूल आएगा उसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ कि छः का टेबल मैं पढ़ा, लेकिन जहाँ से मैं डिवाइड करूँगा इसके जस्ट नीचे वो नंबर लिखूंगा जो नंबर होगा। मतलब एक नंबर मुझे तीन जगह लिखना है। एक तो मैं वर्गमूल जहाँ पे मेरा आंसर आएगा वहाँ पर, और इस लाइन में मुझे दो जगह लिखना है, एक ऊपर एक जस्ट उसके नीचे। इसके बाद जो टेबल पढ़ने पे आया जिसमें हम भाग दे रहे थे उसके नीचे लिख दिया। अब अगला काम हमारा है कि इसको तो हम ऐड करेंगे, छः छः कितना हो जाएगा बारह, और यहाँ पे एक स्पेस छोड़ेंगे। वो स्पेस क्यों छोड़ेंगे मैं अभी बता रहा हूँ। अब इसको क्या करेंगे हम माइनस कर लेंगे, तो चौदह में से छः जाता तो क्या बचता आठ, यहाँ बच जाएगा तीन में से तीन जाता तो कितना बचता जीरो। अब हमको क्या करना है, आगे नंबर लाना है, ऊपर से नंबर उतारना होगा। उतारेंगे जब नंबर तो जोड़े में ही उतारेंगे, इसीलिए तो जोड़ा बनाया था, इसीलिए तो जोड़ा बनाया था। जनरल भाग में एक नंबर उतारते हैं एक बार में, जबकि वर्गमूल में हम क्या करते हैं हमेशा जोड़े में नंबर उतारते हैं। जोड़े को हम एक नंबर समझेंगे, तो यहाँ पे उतार लिया नवासी। अब ध्यान दीजिएगा, अब मुझे इस जो जोड़ने पर आया हुआ इसके आगे एक नंबर, जैसे बारह है ना, ध्यान से बात को समझिए, बिल्कुल आसान कर दूंगा अभी। बारह के आगे हम एक नंबर जैसे मान लीजिए एक रख दिया और एक से ही गुणा करेंगे, जो नंबर रखेंगे उसी से गुणा करेंगे, एक दो दो एक एक कि इतना आ जाए इतना। मान लीजिए हम यहाँ पर दो रख दिए, मतलब चार रख दी थी, तो चार से गुणा करेंगे तो चार चौक को सोलह होगा, हासिल एक, चार दूना के आठ, एक नौ और चार एकम चार, अभी भी बहुत कम है। तो मुझे क्या करना होगा, इस एक बारह के आगे मान लीजिए सात रख दीजिए, सात सत्ते उनचास, सात दूना के चौदह, चौदह चार अठारह, सात एक कम सात एक आठ आ गया। मतलब क्या समझ पाए दोस्तों, मतलब ये समझ पाए आप कि हमें जो ये जोड़ आया हुआ है यहाँ पर, इसके आगे कोई नंबर रखना है और उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है कि ये चीज़ हमारी आ जाए। ठीक है, आप ऐसे रख रख के देख रहे हैं, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, मैं इस टाइम को बचाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो इधर नंबर दिया गया इसमें से इकाई वाले नंबर को आप क्या करिए, छिपा लिया करिए। इकाई वाले नंबर को क्या करिए, छिपा लिया करिए, तो थोड़ा सा नंबर आपको छोटा मिलेगा। और इधर जितना नंबर है उससे डायरेक्ट भाग, जैसा कि भाग आप जनरल सीखे हुए हैं वैसे देते आइए। जैसे मैंने इसको छिपा लिया और बारह से भाग कितना बचा, अट्ठासी में दिया, तो बारह छः के बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, आठ बार में ज़्यादा हो गया, गया कितना बार, सात बार। तो ये जान लीजिए कि अब इसके आगे हम सात रख के ही मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा। ध्यान से सुनिएगा, सात रख के ही मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, या उससे एक बार कम। ध्यान दीजिए, जितना बार भाग इसमें जा रहा है, जैसे छिपा के अट्ठासी में, या तो उतना रख के यहाँ पे मल्टीप्लाई करने पर ये चीज़ मिल जाएगी, या फिर उससे एक बार कम, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। ध्यान दीजिएगा, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता, उससे क्या होगा, हमेशा कम ही होगा। तो मैंने सात रख के जैसे ही मल्टीप्लाई किया तो ये चीज़ मुझे तुरंत मिल गई आठ सौ नवासी। तो इसलिए मैंने सात रखा, सात रखा और सात यहाँ पर, और आठ सौ नवासी जब मेरा आ गया तो इसको जीरो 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 कर दिया। इसको जोड़ने की अब कोई आवश्यकता है नहीं क्योंकि आगे मुझे भाग देना नहीं है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये मेरी बात आपको फिर से समझ में कुछ आई होगी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन लेकर के इस बात को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। ये मेरा पहला क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिया। एक और क्वेश्चन मान लीजिए ए ले लेता हूँ। यहाँ पर लिखा है four nine three seven two eight four, ऐसे ले लिया। इसका वर्गमूल निकालने के लिए हम चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे जोड़ा बनाना पहला हमारा काम है। जोड़ा बिना जोड़ा बनाए भाग नहीं दे सकते, मतलब वर्गमूल नहीं निकाल सकते, तो जोड़ा बना रहे हैं। देखिए इस बार क्या हुआ, एक नंबर सिंगल हमारा बच गया। तो पहला काम हमारा है कि इसी सिंगल नंबर को हमको डिवाइड करना। ध्यान दीजिएगा, इसी सिंगल नंबर को हमको डिवाइड करना। तो ऐसा टेबल पढ़े, मैंने बोला था कि ऐसा टेबल, ऐसा नंबर लेंगे जिसका टेबल उतना ही बार पढ़ें तो वो आ जाए, उससे कम रहे ज़्यादा ना हो। तो टू का टेबल टू बार पढ़ते हैं तो फोर आ जाता है, इसलिए टू यहाँ पे होगा, टू जिसके नीचे होगा या टू यहाँ पर, और जो पढ़ने पर टेबल आया यहाँ और माइनस कर लिया, यहाँ पे आ गया जीरो, ये दो दो जोड़ लिया चार, ऊपर से हमारा जोड़ा उतरेगा नाइन्टी थ्री। मैंने क्या बोला था कि इस नंबर को इकाई वाले को छिपाइएगा, इससे भाग दिएगा। चार दूना के आठ, कितना बार जा रहा है, दो बार, तो पक्का दो बार जाएगा, दो से कम जाएगा, ज़्यादा नहीं हो सकता। दो दूना के चार, दो चौक को आठ, चौरासी। अगर आप चाहें, आप चेक करना चाहते हैं कि तीन रख के चेक करें, तीन तिरी के नौ, तीन चौक को बारह, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसीलिए मैंने बोला था कि आपके लिए एक मददगार हो गया कि इकाई अंक एक अंक छिपाइए और इससे डायरेक्ट भाग दीजिए, जितना बार जाएगा उतना ही बार होगा। गुणा करके चेक कर लीजिए, अगर ज़्यादा होता तो एक बार कम कर दीजिएगा। दो दूना के हो जाएगा ये चार और दो चौक को हो जाएगा आठ, ये जोड़ेंगे दो दो चार, थोड़ा सा इधर कर लिखिएगा क्योंकि यहाँ पे मुझे स्पेस चाहिए, और यहाँ पे चार घटा लेंगे, तेरह में से चार गया नौ, यहाँ पे जीरो, तेरह में से चार गया नौ, यहाँ से ऊपर से सेवन और टू आएगा, सेवन टू आ जाएगा जोड़ा अगला। अब मुझे फिर छिपा लेता हूँ, चौवालीस से भाग अगर दूंगा संतानवे में तो चौवालीस दूना के अट्ठासी दो बार जा रहा है, तो इसके आगे अगर हम दो रख के मल्टीप्लाई कर दें तो दो दूना के चार, दो चौको आठ, दो चौको आठ लगभग। अगर आपका मन कर रहा है कि नहीं ये तीन बार जाएगा, जा ही नहीं सकता, चेक कर लीजिए, तीन तिरी के नौ, तीन चौको बारह, तीन चौको बारह तेरह, नहीं जा सकता ना। देख रहे हैं आपको मैं प्रूफ करके सीधे दिखा रहा हूं। तो दो यहाँ लिखिए, दो यहाँ लिखिए, आठ सौ चौरासी आ गए, यहाँ पे लिख दीजिए। और ध्यान दीजिएगा जो नंबर रखेंगे उसी से मल्टीप्लाई करेंगे आप, ऐसा नहीं कि यहाँ दो रख दिया तीन से मल्टीप्लाई ना, जिस जितना नंबर रखेंगे उतना ही से मल्टीप्लाई करने पर ये चीज़ आनी चाहिए। अब फिर जोड़ूंगा दो दो चार, यहाँ पे चार, यहाँ पे चार, अब इनको घटा लूँगा, बारह में से चार जाएगा आठ, यहाँ पे बच गया छः, तो सोलह में से आठ जाएगा आठ, ये हो जाएगा जीरो।
बात समझ पा रहे हैं। ऊपर से हमको आठ और चार उतारना है दोस्तों। इस बार फिर हम छिपा लेंगे तो चार सौ चौवालीस दूना के होता है आठ सौ अट्ठासी, तो क्या चार सौ चौवालीस के आगे दो रख के गुणा करने पर ये मिलेगा? दो दूना के चार, दो चौको आठ, दो चौको आठ, दो चौको आठ, जी मिल गया। इसलिए दो यहाँ रखिए, दो इसके नीचे, दो यहाँ पर, एक दो ये वाला छूट गया था मुझसे ना, एक दो तो ये हो गया, एक दो आपका ये हो गया, एक दो ये हो गया था, ये दो हमने लिखना छोड़ दिया था, तो चार दो हो जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, पहली बार दिया तो एक दो हो गया, दूसरी बार दिया था एक दो हो गया, तीसरी बार दिया एक दो हो गया, चौथी बार का एक दो, तो दो चौक दो दुना के चार, दो चौको आठ, दो चौको आठ, दो चौको आठ, इसको दोस्तों माइनस कर लेंगे और यहाँ पर आपका हो जाएगा आंसर कितना, दो हज़ार दो सौ बाईस का ये क्या था, वर्ग है। दो हज़ार दो सौ बाईस का क्या हो जाएगा, ये वर्ग हो जाएगा। अब हम इस समझ पा रहे हैं कि आपको अगर बड़ा से बड़ा भी नंबर मिलेगा, अब ये पूरा पूरा अगर कट जा रहा है तो आपको क्या समझ में आ रहा होगा कि ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, इसलिए पूरा पूरा कट जाएगा। आगे के क्लासों में आप देखेंगे कि दशमलव के भी हम वर्गमूल निकालेंगे और जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं होंगे उनके भी वर्गमूल हम निकालेंगे Divide Method से, क्योंकि गुणनखंड विधि से हम उनके वर्गमूल नहीं निकाल सकते जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। गुणनखंड विधि से हम उसी के वर्गमूल निकाल सकते हैं जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर हैं। तो ठीक है, इनके वर्गमूल आप निकाल पा रहे हैं Divide Method से। अब आइए इसमें का मैं ये और ये दो क्वेश्चन आपको बता दिया दोस्तों, बाकी मैं होमवर्क के तौर पे ये तीन क्वेश्चन आपको छोड़ता हूं, लेकिन इसमें का सेकंड वाले टाइप में का भी एक क्वेश्चन मैं अभी आपको बताने की कोशिश करता हूं। इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट चीज पढ़ेंगे, लेकिन इनको देखें कि ये कैसे लगते हैं, इसमें का एक एग्जाम्पल हम समझते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो का कोई एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि एग्जाम्पल नंबर आप तीन ले लीजिए, मतलब सी को ले लेते हैं, और दिखा है कि इक्कीस सही इक्यावन बटा एक सौ उनहत्तर, ठीक है, इसका निकालना हमको वर्गमूल है। तो पहले हम उसको सही बदलें तो इसका इसमें गुणा होगा तो इक्कीस गुणते एक सौ उनहत्तर प्लस इक्यावन और पूरे के बटा एक सौ उनहत्तर, ठीक है। ऐसा तो आप गुणनखंड विधि से भी निकाले थे। अब गुणा करेंगे इक्कीस नवा, इक्कीस का गुणा नौ में करते हैं, इक्कीस नवा एक सौ नवासी, इक्कीस नवा एक सौ क्या होता है, नवासी को नौ हासिल हो जाएगा अट्ठारह। इक्कीस से गुणा करेंगे इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस, छब्बीस में हमको कितना जोड़ना है, अट्ठारह जोड़ना है। छब्बीस में अट्ठारह अगर जोड़ेंगे दोस्तों तो हो जाएगा चौवालीस, एक सौ चौवालीस कितना आ जाएगा, एक सौ चौवालीस। एक सौ चौवालीस को चार हासिल हो जाएगा चौदह। एक सौ छब्बीस था हमारा, एक सौ छब्बीस में अठारह जोड़ेंगे, आठ छः चौदह, दो एक तीन एक चार एक, एक सौ चौवालीस आया। अब चौदह हासिल हो गया, फिर गुणा करेंगे इक्कीस एक कम इक्कीस में चौदह जोड़ देंगे दोस्तों तो इक्कीस में चार जोड़ेंगे पच्चीस और दस जोड़ देंगे तो हो जाएगा पैंतीस। अब इसके में हमको प्लस इक्यावन भी जोड़ना है और नीचे है वन सिक्सटी नाइन।
जोड़ लिया, पाँच एक नौ एक कितना हो जाएगा दस, नौ एक दस को शून्य चार पाँच नौ एक दस, पाँच हो जाएगा आपका कितना छः और ये हो जाएगा तीन। ये तो काफ़ी आसान हो गया, कितना काफ़ी आसान हो गया, तो मुँह जबानी भी बता सकते हैं। लेकिन आइए जरा गुणा भाग विधि से इसको निकालते हैं। छत्तीस सौ का पहले निकालते हैं, किसका निकालते हैं, छत्तीस सौ का। जरा ऐसे नंबर का भी देखिए, तो पहला काम मेरा जोड़ा है तो जोड़ा तो बना लिया। अब ये हो गया छः छः एम छत्तीस, छः छः एम क्या छत्तीस, छः छः कितना हो जाएगा बारह, यहाँ पे जीरो जीरो, ऊपर से नंबर लाएंगे जीरो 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 है। अगर हम भाग देने की कोशिश करें तो कितना बार जाएगा, जीरो का गुणा कर देते हैं, भाग जीरो बार जाएगा। जब हमने बताया था आपको भाग में भी कि भाग एक बार भी नहीं जाता तो ये नहीं कहेंगे कि नहीं जाएगा, मतलब जीरो बार जाएगा। तो जीरो बार ले जाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा जीरो जीरो, सब जीरो जीरो हो गया, यहाँ पे जीरो जीरो आ गया, मतलब हमारा आंसर ऊपर का कितना हो गया सिक्सटी हो गया। नीचे का अगर वन सिक्सटी नाइन का निकालना चाहेंगे दोस्तों तो ये भी निकाल लीजिए, जोड़ा बनाएंगे ऐसा, एक एक कम एक हो जाएगा, एक एक दो, एक में से एक गया जीरो, छः नौ उतार लिया, मैंने बोला था आपको एक अंक छिपाइए, दो तीन छः, तीन बार जा रहा है, तीन लिखिए और तीन से गुणा करिए, तीन तिरी के नौ, तीन दूना के क्या हो जाएगा छः, नौ में से नौ गया जीरो, छः में से छः गया जीरो, इसको जोड़ने की कोई ज़रूरत है नहीं। तो ये तीन यहाँ पे लिख दिया तो कितना आ गया तेरह आ गया। अब इसको होल में बदलना चाहें तो बदल लीजिए दोस्तों, ये हो जाएगा का वर्गमूल की बात हम कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, ऐसे मत लीजिएगा, का वर्गमूल क्या हो जाएगा, का वर्गमूल लिखेंगे तो ये हो जाएगा साठ बटा कितना तेरह, बदल लेंगे तेरह चौक को बावन, बावन आठ बच जाएगा और नीचे हो जाएगा तेरह, तो चार सही आठ बटा तेरह किसका वर्गमूल हो जाएगा दोस्तों, इसका वर्गमूल हो जाएगा। इक्कीस सही इक्यावन बटा एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल हो जाएगा चार सही आठ बटा तेरह। अगर वर्गमूल शब्द बोले, का वर्गमूल बताइए, का का बताइए वर्गमूल, या दोस्तों इसको हम क्या कर सकते हैं अंडर रूट में लिख सकते हैं, वर्गमूल बोले, या यहाँ पे लिख सकते हैं रूट इक्कीस सही इक्यावन बटा एक सौ उनहत्तर, दोनों बातें कही है ना, तो इसी की वैल्यू आपका यहाँ पे आ जाएगा चार सही आठ बटा तेरह, चार सही आठ बटा तेरह। बात हमको लग रहा है कि आपको समझ में आ गई होगी। इसके बाद मैंने ये सवाल आपको ये तो बता दिया, बकिया आपके लिए ये होमवर्क में तीन सवाल, चार सवाल बल्कि आपके होमवर्क में है, इनको आप लगाइएगा, ऊपर का ऊपर वर्ग लग जाता है, नीचे का नीचे, बाद में अगर होल में चेंज होगा तो कर दीजिएगा, समझ पा रहे होंगे आप। तो मैंने आज की क्लास में आपको भाग विधि से वर्गमूल सिखाने की कोशिश की। अगर कहीं से कोई बात आपको समझ में नहीं आई तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर समझ में आई दोस्तों तो पूरा होमवर्क करिएगा और आंसर को कमेंट बॉक्स में भेजने की ज़रूर कोशिश करिएगा, ठीक है। आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए आपका, तभी हमें लगेगा कि आपने क्लास देखा है और आपको क्लास समझ में आई है। क्लास कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।